फिल्टर की बात करेंगे। ये देखो, ये सिंगल फिल्टर है जिसके अंदर खाली दो पिन थे, याद है आपने, इसके अंदर दो पिन थे, in out in out. Tuner IC और डीपीडीटी में अंतर होता है। क्या अंतर होता है अगर मैं आपको बताऊं, ये देखो दो अलग बैंड आ रहे हैं, इस पर 39 और इस पर 34, दो इनपुट के साथ से भी एक आउटपुट है और एक आउटपुट दोनों बैंडों के साथ है। तो इसी चीज़ को, इसी इसी के लिए इसको कंबाइनर कहते हैं। सो हाई यूट्यूब की फैमिली, कैसे आप सभी लोग। दोस्तों ये ऐसे वीडियो बहुत टाइम हो गया आए हुए, तो ये वीडियो लाना पड़ा क्योंकि मार्केट में ऑलरेडी बहुत ज्ञान दिया जा रहा है। तो सोच रहे हैं कि क्यों नहीं, जब ज्ञान दिया ही जा रहा है तो हम भी आपको वो ज्ञान दें जो हम क्लासेस में देते हैं, इंस्टिट्यूट में देते हैं, ताकि आपको सही नॉलेज मिल सके। दूसरी बात दोस्तों, सिर्फ थ्योरी से रिपेयरिंग नहीं की जाती है, ये बात समझ लेना। रिपेयरिंग करने के लिए प्रैक्टिकल का नॉलेज जरूरी है। अगर एक CPU के पैड का पता भी चल जाए बट आप CPU निकालने में डर रहे हो, आपने CPU निकाल के स्क्रैच कर दिया तो लानत है ऐसी रिपेयरिंग में। इसलिए सबसे पहले हैंड स्किल, उसके बाद सर्किट, फिर डाटा, उसके बाद बनता है टीचर। सो आइए बात करते हैं दोस्तों, आज मैं आपको नेटवर्क सेक्शन की बहुत सी इंपॉर्टेंट डिटेलिंग आपको दूंगा। सबसे पहले आप देखो कि नेटवर्क सेक्शन क्या, आपने जनरली हर कोई टीचर आपको एक सिंपल सी रटी रटाई चीज़ बताएगा कि भैया एक पीएफओ होता है, दो पीएफओ होते हैं। बताता हूँ सर, ये आपका फोर जी पीएफओ, ठीक है, ये आपका फोर जी पीएफओ, ये आपका आरएफआईसी, ठीक है, ये आपकी ट्रांस, इसको ट्रांससीवर बोलते हैं बेसिकली। टेक्निकल फॉर्म इसका ट्रांससीवर है। आरएफ रेडियो फ्रिक्वेंसी एक नॉर्मल हम इसके फॉर्मेट में बोलते हैं, बट इसको ट्रांससीवर कहा जाता है। ये हमारा ट्रांससीवर है, ये हमारा टू जी पी एफ ओ और ये हमारा four G P F O. Four G P F O को दोस्तों बेसिकली मेन आरएफ कहा जाता है। टेक्निकल फॉर्म के अंदर फोर जी पी एफ ओ को आरएफ कहा जाता है, बट लोगों को थोड़ा सा नॉलेज नहीं है, तो ये हम मान सकते हैं और हम इसलिए ज़्यादा बोलते नहीं हैं। हम इतना क्लियर कट समझते हैं कि ये बेसिकली हमारा फोर जी पी ए, इसको पावर एम्पलीफायर कहा जाता है और ये हमारे नेटवर्क को बूस्ट करने का टाइम करता है। बेसिकली इसका मेनली काम four G P F O, four G network section की स्विचिंग करना, साथ में ट्रांसमिटिंग और ट्रांसमिटिंग को बूस्ट करते रहना है ताकि आपके कॉल एंड ना हो। और टू जी जो है ये आपका मेन रिसीविंग और आपके ट्रांसमिटिंग दोनों को सपोर्ट करता है क्योंकि ये एंटीना की मेन लाइन से जोड़ता है। और आपका आरएफ, जिसको मैं आरएफ बोल रहा हूँ, जो आपका ट्रांससीवर है, ये आपका बेसिकली क्या करता है, ये डीमॉड्यूलेशन और मॉड्यूलेशन करता है, जिसकी वजह से आपके जो टावर से आने वाले एनालॉग सिग्नल है वो बेसिकली डिजिटल में कन्वर्ट हो और डिजिटल से एनालॉग में। तो इसी को मॉड्यूलेशन और इसको डीमॉड्यूलेशन कहते हैं। ये जो प्रोसीजर है ये आपकी आपका ट्रांससीवर करता है, ठीक है। तो ये आईसी आपको पता है, पर ये जो छोटी छोटी आईसी है इनका नॉलेज नहीं पता। आओ मैं आज आपको इनका नॉलेज देता हूँ और मैं दो मे बी दो पार्ट में ये वीडियो बनाऊँ। अभी ये इनको आपको जो भी दे रहा हूँ प्रैक्टिकल थ्योरिकल नॉलेज, उसके बाद मैं इसको एक मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको प्रैक्टिकली कवरेज के साथ मैं इसका नॉलेज दूंगा कि किस किस कंडीशन में क्या क्या नेटवर्क में प्रॉब्लम हो सकती है, जिसको हम बाकायदा एक बढ़िया देखेंगे।
पर आपको थ्योरिटिकल पहले बहुत अच्छी तरह से पूरी तरीके से समझना जरूरी है। सो दोस्तों सबसे पहले तो देखो कि यहाँ पर कुछ जो टीचर्स होते हैं या कुछ जो टेक्नीशियन होते हैं वो हर एक आईसी को बैंड पास फिल्टर कहते हैं, तो ये गलत है, हर आईसी बैंड पास फिल्टर नहीं होती। फिर कुछ जो टीचर और टेक्नीशियन है वो ये कहते हैं कि भाई ये ये सारे ये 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 वाला ये वाला ये वाला, तो ये सारे आपके डुप्लेक्सर हैं, तो ये भी गलत है, सारे डुप्लेक्सर नहीं होते। और ये बड़ा वाला डुअल डुप्लेक्सर है, ठीक है, जो भी है। हम देखो ऐसे तुक्के में कहने वाले तो मुझे लगता है तुक्का में बिल्कुल नहीं कहना चाहिए। अगर चोटी नहीं है तो बिल्कुल चुप रहो। अगर तुक्का में हम कुछ भी कहेंगे तो क्या होगा कि प्रॉब्लम, जैसे ये हमारा डीपीडीटी है, सो ये हमें ना नॉलेज के साथ में, और नॉलेज कैसा मिलता है काम करके, और काम करने के बाद ही एक्सपीरियंस आता है, फिर धीरे धीरे नॉलेज मिलता है। वो एक बहुत अच्छा डायलॉग है कि शुरुआत नहीं करोगे ना तो सफ़र चालू नहीं होगा ना, तो कुछ भी पता नहीं चलेगा। शुरुआत करना पड़ता है, सफ़र से गुजरना पड़ता है, धीरे धीरे मंजिलें अपने आप मिलती जाती हैं। तो दोस्तों मैं आपको सच बताऊं कि ऐसे ऊपर से तो कोई नॉलेज नहीं मिलेगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम आप देख रहे हो। हाँ मुझे तो पता है ये क्या है ये क्या है। अगर मैं आपको यहाँ बताऊँ तो ये आपका डुप्लेक्सर बोलते हैं इसको, इसको डुअल डुप्लेक्सर बोलते हैं। ये सिंगल डुप्लेक्सर है, ठीक है, इसको हम डुप्लेक्सर, और डुप्लेक्सर में हमेशा स्टूडेंट को अपने पढ़ाते हैं क्लास के अंदर। डुप्लेक्सर क्या करता है? डुप्लेक्सर एक ऐसा सर्किट होता है दोस्तों जो आर एस टी एक्स के साथ में स्विचिंग करता है और बेसिकली एंटीना के साथ कनेक्ट हो, होकर अपने नेटवर्क को क्या करता है, ट्रांसमिट और रिसीविंग का काम, काम करने का, रिसीविंग का काम करता है बेसिकली। तो ये बेसिकली डुअल डुप्लेक्सर है। डुअल डुप्लेक्सर किसे कहते हैं? जिसके अंदर दो आर एक्स मतलब दो बैंडों के साथ में हम एक साथ स्विचिंग कर सकते हैं। जनरली क्या होता है ना, जो सिंगल डुप्लेक्सर होता है वो सिंगल बैंड को सिंगल बैंड को केबल ले सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल बी सेवन का एक डुप्लेक्सर होगा, बी फाइव का एक डुप्लेक्सर होगा, बी एट का एक डुप्लेक्सर होगा। बट हर आईसी डुप्लेक्सर नहीं है, कुछ आईसी दोस्तों इसके अंदर कंबाइनर होती है, जिसको हम कंबाइनर या हम स्विचिंग या स्विचर आईसी भी कहते हैं। कंबाइनर क्या होती है? जो दो बड़े बैंडों को आपस में जोड़ती है और आउटपुट में एक साथ भेजती है। जैसे फॉर एग्जांपल दो बैंड आपस में जा रहे हैं, एक है बी थर्टी नाइन, एक है बी बी फोर्टी वन, तो दो बैंडों की अलग अलग लाइनों को वो कंबाइन करती है और आउटपुट में निकालती है। इसलिए कुछ आईसियाँ इसकी कंबाइनर होती हैं, कुछ आईसियाँ इसकी केवल सिंगल बैंड पास फिल्टर होती हैं, जिसको हम सिंगल बैंड पास फिल्टर कहते हैं, और कुछ इसकी डीपीडीटी होती है जिसको हम double pole double throw circuit कहते हैं। और अभी के फाइव जी में आपको इसमें आपको थ्री पी थ्री टी आपको सर्किट देखने को मिलेगा, जिसको three pole three throw circuit कहते हैं, जो मैंने अपने कोर्स में अपडेट किया है और जो मैं अपने सारे स्टूडेंट को दे रहा हूँ जो मेरे बैचेस में मुझसे पढ़ रहे हैं। सर तो सबसे पहले हम थोड़ा सा और चर्चा करते हैं। यहाँ पर मैं आपको लेआउट, ये देखो अगर हम लेआउट पर जाएंगे तो आप थोड़ा सा देखो हर चीज़ से नॉलेज उठा सकते हैं और हर चीज़ को एक बेसिकली आप अपना एक लॉजिक बना सकते हैं। जैसे देखो ये आप ये एरो देख रहे हो ना, ये बस ये तीन एरो आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं और कोई एरो दिखाई दे रहा नहीं। इसका मतलब ये तीन एक जैसी आईसी हैं, ये तीनों के तीनों आपके डुप्लेक्सर हैं, ठीक है, ये तीनों के तीनों आपके डुप्लेक्सर हैं। अब ये देखो ये भी सेम एरो है, तो ये आपका क्या है, डुअल डुप्लेक्सर। देखो अभी मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करता हूँ डुप्लेक्सर क्या है, इस वीडियो में बने रहना क्योंकि जब नॉलेज आया है बाहर तो पूरे से बताएंगे और बढ़िया तरीके से बताएंगे। अब यहाँ पर आप देखो तो क्रॉस का बटन है, that mean which is NC, but फिर भी अगर डालते हैं तो ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। ये छोटा है तो ये क्या है, इसको हम कहते हैं सिंगल बैंड पास फिल्टर, ठीक है, ये सिंगल बैंड पास फिल्टर का काम कर रहा है। ये जो क्या है ना दोस्तों, ये कंबाइनर है, समझ रहे हो, इसको हम कम बाइनर, कंबाइनर मतलब दो सिग्नल को क्या करता है, दो अलग अलग सिग्नल को एक करने का काम करता है, तो बेसिकली इसको कंबाइनर कहते हैं। बट यही सारी चीज़ों का नॉलेज हमें लेना है। अब इसको और हम क्या तरीके से पढ़ सकते हैं, डायग्राम के अलावा अगर हम बात करें तो हम इसमें पढ़ सकते हैं। अब मैं आपको थोड़ा सिंबल के साथ बताऊंगा ताकि आपको है ना समझ में आ जाए। पहले हम बिटमैप में चलते हैं और मैं सच बता रहा हूँ ये वीडियो के बाद में आपको आपका नॉलेज और परफेक्ट हो जाएगा, आपको मज़ा आएगा, आपको लगेगा कि वाकई में ऐसा नॉलेज मुझे चाहिए था। और अगर आपको और अच्छे से पढ़ना है और डिटेलिंग में जानना है तो आप AsiaTelecom जो जरूर ज्वाइन करना। इसी महीने हमारी 25 तारीख की बैच है, आप हमें अभी कॉल कर सकते हैं। हमारी जो सीट है वो 20 तारीख के बाद में भरना बंद हो जाएगी क्योंकि लिमिटेड 25 बच्चों का बैच पढ़ाते हैं, एक छोटा बैच, ताकि हर 25 बच्चों से CPU करवा सके। एक बार नहीं पूरे 10 दिन लगातार CPU कराएंगे, CPU कंपटीशन में बैठाएंगे, एक माइक्रोस्कोप फ्री देंगे और गिफ्ट बहुत सारे हैं साहब। दूसरा उसके बाद उनसे EMMC, उनसे UFS, पूरा प्रोग्रामिंग के साथ में आपको कंप्लीट नॉलेज मिलेगा। सॉफ्टवेयर का कंप्लीट बेसिक बिल्कुल जीरो से, मतलब PCB के एक बाल से, बोलते हैं ना सर के बाल से पैर के नाखून का, ये हमारे MD सर का डायलॉग है, ये पूरा नॉलेज आपको मिलेगा। और हार्डवेयर पढ़ाऊंगा मैं ऑब्वियस है आपको डीप लेवल पे, जिस पे आपको एक नंबर जानकारी मिलेगी, जिसको मैं हमेशा कहता हूँ कि टेक्नीशियन से टीचर का सफ़र। आप देखो दोस्तों, कभी भी आप देखना बिटमैप में अगर आपको है ना, ये देखो इस तरह की आईसी दिखाई दे रही है, जिसके अंदर ये देखिए ये इस तरह की आईसी का अगर आपको डायग्राम डिटेलिंग है तो ये आपका है जिसको हम कहते हैं सिंगल डुप्लेक्सर, ठीक है, ये सिंगल डुप्लेक्सर है, ठीक है। बट किसी भी आईसी के अंदर ना दोस्तों अगर आपको केवल दो मिल रहे हैं, आप ध्यान दे रहे हैं यहाँ पर केवल दो हैं, तो इसको हम कहेंगे केवल band pass filter, band pass फिल्टर, इसको हम ये भी कह सकते हैं सिंगल बैंड पास फिल्टर, ठीक है। अब आप यहाँ पे ध्यान दो, ये आईसी पे ध्यान दो, ये आईसी और ये आईसी देखो बिल्कुल अलग अलग, ये बिल्कुल इस जैसी है, ये देखो यहाँ पर इस तरह का ये मैच हो रहा है ना यहाँ पर, है ना, पर ये आईसी देखो ऐसा कुछ भी नहीं है ना, इसलिए, और यहाँ पे तीन है, तो इसलिए हम इसको कहेंगे कंबाइनर। ये एक कंबाइनर है जो कि दो सिग्नल को जोड़कर एक बराबर मेन सिग्नल बनाती है, मतलब जहां दो सिग्नल अलग चल रही थी अब वो एक सिग्नल हो चुकी हैं, तो ये कंबाइनर का काम होता है। तो बेसिकली इतना तो आप डिटेल नहीं समझ गए, फोटो खींच लेना ताकि आपको क्लियर हो जाए। अब हम थोड़ा सा और देखते हैं आईसीओ की डिटेलिंग। अब देखो यहां पर भी ध्यान देना आप लोग, जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर, ये तो इससे आप बता रहे हो कि भाई सर ये एक डुप्लेक्सर है सिंगल। अब ध्यान दो दोस्तों, अगर आपको इस तरीके से आपको डायग्राम का आपको मिले तो ये समझ लेना ये एक डुअल डुप्लेक्सर है, है ना। इसमें क्या होगा, एक एंटीना की लाइन जो आपके टू जी पी एफ ओ से दो R X R X R X मतलब फॉर एग्जांपल बैंड फाइव, बैंड सेवन और दो टी एक्स, बैंड फाइव और बैंड सेवन। आर एक्स आपके जाएंगे आपके डब्ल्यू टी आर मतलब आपके आर एफ मतलब ट्रांस, आपके ट्रांससीवर आई सी में, ठीक है सर। और आपके टी एक्स ये आपके पी एफ ओ के अंदर कौन से फोर जी, ठीक है। तो बेसिकली, अ, ये टी एक्स ताकि फोर जी में जा सके, ताकि फोर जी के सिग्नल्स उसको बूस्ट कर सके और आपके कॉल एंड होने एंड ना हो, ठीक है, क्लियर है। अभी मैं आपको इसमें थोड़ा सा और डिटेलिंग देता हूँ, नोटिस करना। जो मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, ये डुअल डुप्लेक्सर है, सॉरी ये सिंगल डुप्लेक्सर है, ये डुअल डुप्लेक्सर है, ये डुअल डुप्लेक्स ए। सो चलो अभी मैं आपको और एक बार मैं बताता हूँ। ये सिंगल डुप्लेक्सर है, ये डुअल डुप्लेक्सर है, ये सिंगल डुप्लेक्सर है, ये एक सिंगल बैंड पास फिल्टर है। हेलो <laughs> बहुत सारे लोग हेलो हेलो नीचे किए पुराने वीडियो में। सो मैं बताता हूँ यार, मैं हेलो या इस तरह से चीज़ें की यूज़ करता हूँ ताकि तो ये मैं आपको बता दूं कि ये जो हेलो वर्ड है ना दोस्तों, ये मेरे स्टूडेंट को जिंदा करता है। और सच बताऊं, जिस टीचर में जोश नहीं है, जिस टीचर के अंदर पढ़ाने का जुनून नहीं है, जो टीचर आपके सामने हो और आपके रोंगटे खड़े ना होना, वो टीचर टीचर नहीं है। सो ये मेरा मानना है, इसलिए मेरे पढ़ाने में जोश हमेशा रहता है, जुनून रहता है। मैं अपने स्टूडेंट की हर एक आंख में आंख डाल के देखता हूँ ताकि उस पर कोई भी मुझे ऐसा ना लगे कि मैं पढ़ा के निकल गया उसको समझ में नहीं आया। हर स्टूडेंट का ध्यान रखना, हर स्टूडेंट का बेसिकली उसको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, हर एक स्टूडेंट पे फोकस करना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट को कुछ नहीं पता दोस्तों, आपको लगता है स्टूडेंट आगे कॉपी पेन लेके और पढ़ने चालू हो गए, उनको ये भी नहीं पता लिखते कैसे हैं, वो सही से नोट्स भी नहीं बनाते हैं। अगर हम बात करें स्टूडेंट सही से क्लास को ध्यान भी नहीं देते हैं। तो वो सारी चीज़ों का जो ध्यान रखता है वो एक टीचर रखता है, जो एक गुरु होता है। और इसलिए मैं अपने टीचरों को, अपने इसलिए मैं अपने स्टूडेंट को जगाने के लिए एक हेलो वर्ड कहता हूँ, जिससे उनका जोश बढ़ता है दोस्तों। क्योंकि कैसा है ना, मेरी क्लास वो क्लास नहीं है जिसके अंदर बच्चा सो रहा है, गेम खेल रहा है, हमें पता ही नहीं है और वो ध्यान ही नहीं दे रहा हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ। तो मुझे लगता है कि इससे अच्छा है कि भाई आप टीचर ही ना हो तो ज़्यादा बेटर है। सो, आप देख रहे हो तो यहाँ पर ये सिंपल सी थ्योरी है। ये देखो ये क्या है, दो दिख रहे हैं ना, दो पॉइंट, इसका मतलब ये क्या है, सिंगल बैंड पास फिल्टर। ये देखो ये हो गया सिंगल, तो ये आपका सिंगल डुप्लेक्सर। और अगर मैं यहाँ पर और दिखाऊं आपको, देखिए अब एक बार में हम पूरा आपको क्लियर करते हैं, नोटिस करो। देखो ये अगर हम इसकी बात करेंगे, ये single duplexer, single duplexer, band pass filter, combiner, क्योंकि तीन है और अलग डिजाइन है, single duplexer, dual duplexer, single duplexer, combiner, sorry single band pass filter, single band pass filter. और ये जो आपके है ना दोस्तों, ये आपकी होती है, इनको बोलते हैं D P D T, D P D T, double pole double throw circuit. इस सर्किट का होना बहुत ज़रूरी है और इस सर्किट में वोल्टेज आना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो लो नेटवर्क का प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा। जनरली अब आप इससे क्या-क्या फॉल्ट आप निकाल सकते हैं, जैसे इससे क्या-क्या फॉल्ट आते हैं, इसको समझाने के लिए हमको इसके सर्किट में जाना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं इसके सर्किट में जाऊंगा और सबसे पहले मैं आपको खुद का सर्किट एक्सप्लेन करूंगा और कोई बनाया हुआ नहीं, कोई पीपीटी वाला चलाया हुआ नहीं। चलो आओ सर्किट बनाते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक डुप्लेक्सर बनाता हूं। ये आपका डुप्लेक्सर नोज कट पॉइंट अगर मैं मान लो यहाँ से भी रखता हूँ तो एंटी क्लॉकवाइज एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये कहीं से भी हो सकता है। आठ, टोटल आठ पिन का है, ऐसा नहीं है यहाँ भी नोज कट, कहीं भी नोज कट पॉइंट हो सकता है। और अगर मैं यहाँ पर लाइन बनाऊँ तो जरूरी नहीं है कि एक ही लाइन से लाइन जाएगी, ये लाइन कहीं से भी जा सकती है सर्किट के हिसाब से। तो सबसे पहले यहाँ पर बना रहे हैं टू जी पी एफ ओ, यहाँ पर हम बना रहे हैं W T R, R F I C, और हम यहाँ पर बनाएंगे फोर जी पी एफ ओ। ठीक है, ये वीडियो लंबा होने वाला है पर बहुत ईमानदारी से इसको देखिएगा, और ये डीप लेवल की थ्योरी आपको 98% इंस्टीट्यूट में नहीं मिलने वाली। ठीक है, जहां आपको डी सी ए सी सिखाया जा रहा है, जहां आपको आ, पीले मल्टीमीटर से सिखाया जा रहा है, तो समझ लेना कि हो गया काम। तो इसलिए ये वीडियो को जितना हो सकता है बार बार देखिए तो ज़्यादा, और मुझे कमेंट करके बताइएगा प्रैक्टिकल वीडियो किसका चाहिए, तो मैं बिल्कुल प्रैक्टिकल वीडियो, मैंने बोला ही है पहले वीडियो प्रैक्टिकल आएगा। ठीक है, अब कैसा है कि जैसे ही हम कॉल करते हैं ना, तो कॉल करने के टाइम पे क्या होता है, जो सिग्नल्स होते हैं वो एनालॉग होते हैं। वो एनालॉग सिग्नल्स, अब जैसे हम कॉल करेंगे तो हम अपने क्या कर रहे हैं, हम अपने जो बोल रहे हैं, हम उस, जो भी हम बात कर रहे हैं वो रिसीविंग, वो क्या हो रहा है, जैसे हम कॉल करते हैं ना, जैसे हमने कॉल उठाया तो हम जो भी माइक से बोलेंगे वो ट्रांसमिट होगा और टावर की ओर जाएगा, और जो टावर से आना है वो रिसीविंग के तौर पे आएगा। तो सबसे पहले टू जी पी एफ ओ क्या करता है, एंटीना की लाइन बनाता है, ठीक है, और इसीलिए इसको हम कहते हैं रिसीविंग और ट्रांसमिटिंग। तो ये दोनों काम करता है। तो ये लाइन प्रॉपर तरीके से होना ज़रूरी है, तरीके से होना ज़रूरी है। अब क्या होगा कि जैसे आप कॉल करोगे तो आपका जो ये डुप्लेक्सर है ये रिसीविंग को कनेक्ट करेगा डब्ल्यू टी आर के साथ, तो एक बेसिकली हो जाएगा आर एक्स, और क्योंकि उस रिसीविंग में ट्रांसमिटिंग हो सके, कॉल पूरी तरीके से कनेक्ट हो जाए, आपका एंड ना हो, इसलिए उसको जोड़ा जाएगा आपके पीएफओ के साथ, ठीक है। और ये हम इसको बोलेंगे टीएक्स, ट्रांसमिटिंग। आपने देखा होगा ना टीएक्स की लाइनें पीएफओ के अंदर कितनी होती है। अगर इसमें हम कंपोनेंट की बात करें तीनों के अंदर, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आप देखोगे कॉइल, यहाँ आप देखोगे रजिस्टर और यहाँ आप देखोगे कैपेसिटर। तो ऐसा कुछ नहीं है, हो सकता है कि आपको कुछ और मिल जाए। तो एक आपको समझाने के तौर पे मैंने एक सर्किट बनाया है, अब नोटिस करना। अगर मान लेते हैं कि सपोज़ कैसा है कि अगर कॉल कनेक्ट हो रहा है, और पहली बात तो कॉल नेटवर्क आ रहे हैं, पहली बात तो टावर आ रहे हैं, क्या आ रहे हैं, टावर, आपको डंडे आ रहे हैं और आपकी लिस्ट बन रही है। हेलो, तो आप ये समझ लेना आपको डंडे आ रहे हैं, नो सर्विस नहीं आ रहा, क्लियर है। तो ये समझ लेना कि जो रिसीविंग है ये कनेक्ट हो रहा है। हेलो सर, रिसीविंग क्या हो रही है, कनेक्ट हो रही है। तो आप ये क्लियर कर लेना साहब, मेरा ये तो कनेक्ट हो रहा है और मेरा एंटीना मेरे डब्ल्यू टी आर को सिग्नल दे रहा है, क्योंकि अगर ये डब्ल्यू टी आर इसे रिसीविंग सिग्नल नहीं लेगा तो नो सर्विस आ जाएगा। मतलब आपका कोई भी आपका मतलब सपोज अगर मैं बोलूँ कि जैसे ये जो रजिस्टर है, ये रजिस्टर हटा दोगे तो आपका सेट नो सर्विस पे चला जाएगा, ठीक है सर, आपका सेट नो सर्विस पे चला जाएगा, आपका सेट नो सर्विस पे चला जाएगा, क्योंकि रिसीविंग ही ख़त्म हो जाएगी। मतलब रिसीविंग ट्रांसमिटिंग ये पूरा एक तरह से आप कह सकते हैं कि जो डुप्लेक्सर है ये पूरा ही बंद हो जाएगा। तो पहला इसका आर एक्स और एंटीना से कनेक्ट होना ज़रूरी है ताकि आपके सिग्नल्स पूरे आ सके। अब अगर मान लो आपको किसी फ़ोन में, फ़ोन के अंदर आपको आ, केबल बट मैं और भी चीज़ आपको बताऊंगा। अब जैसे मान लो हम किसी फ़ोन के अंदर बात करते हैं, हमें सिग्नल्स तो आ रहे हैं पर हमारा कॉल एंड हो रहा है, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, ट्रांस, हम टी एक्स अपने ट्रांसमिटिंग की लाइन चेक कर सकते हैं। अगर ये कंपोनेंट या लाइन ब्रेक हुई तो आपका क्या होगा, कॉल एंड होगा। बट आपको जो भी सिग्नल मिलेंगे वो आपको आप मान सकते हैं फेक सिग्नल है। सो बेसिकली उसके अंदर कॉल कनेक्ट नहीं होगा। तो basically four G P F O. But इस टाइम पे अगर आप लिस्ट बनाएंगे तो आपको फोर जी की लिस्ट मिलेगी, समझ में आ रहा है। इस टाइम पे आप लिस्ट बनाएंगे तो आपको फोर जी की लिस्ट मिलेगी, आपको टू जी की लिस्ट मिलेगी, मतलब आपको लिस्ट पूरी मिलेगी। लिस्ट में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर कोई टू जी का टावर है तो वो भी मिलेगा, फोर जी का टावर है तो वो भी मिलेगा। बट अगर आपका ये रजिस्टर मिस हुआ तो आपको टू जी का टावर नहीं मिलेगा, केवल फोर जी का टावर आपको मिलने वाला है। क्योंकि क्या होगा ना, पी एफ ओ रिसीविंग देना बंद कर देगा तो P F O switching basically ख़त्म करेगा। इस तरह से वो अपने टू जी के टावर को भी बंद कर देगा, क्योंकि ये आर एक्स के साथ कनेक्ट होता है जनरली। तो इस तरह से कुछ ये कनेक्शन होता है। अभी हम इसका प्रैक्टिकल वीडियो बनाएंगे जिसके अंदर ये सारी चीज़ें आपको दिखाएंगे, जो हम अपने स्टूडेंट को दिखाते ही आए हर क्लास में। बट मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर अगर आप इसको बाईपास करना चाहते हैं तो जनरली इसका बाईपास का एक बड़ा फंडा है। हम इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ और यहाँ ऐस इस तरह से जंपर मार सकते हैं। बट दोस्तों नेटवर्क के अंदर एक रजिस्टर भी नहीं निकालना चाहिए। अगर आप रजिस्टर भी निकाल रहे हो और रजिस्टर निकाल कर आप उस पर जंपर मार रहे हो तो ये समझ लेना कि नेटवर्क वीक आ सकता है। नेटवर्क आ जाना, कॉल लग जाना, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। नेटवर्क उस समय आना, उस समय कॉल लगना जहां टावर नहीं है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। नहीं तो कस्टमर क्या होगा, बार बार आएगा कि सर घर जा, घर में अंदर घुसते ही नेटवर्क चला जाता है, सर ये एरिया में नेटवर्क नहीं होता, वो एरिया में। तो ये सारी जो चीज़ें आने वाली है ना, ये तब आने वाली है जब बेसिकली आप किसी सिग्नल्स को बाईपास करते हैं। तो जनरली ऐसे बिल्कुल नहीं करना है। बट हम इसको प्रैक्टिकली आपको बताएंगे सेकेंड पार्ट में। ये वीडियो बहुत लंबा नहीं करना चाहते, लंबे वीडियो लोग देखते नहीं हैं और, और उनके दिमाग में ये चीज़ें घुसती नहीं है। बट अभी ये वीडियो यहीं पर समाप्त करूंगा। बट उससे पहले मैं आपको एक इसका डायग्राम भी दिखाना चाहूँगा, नोटिस करो। ये देखिए, अगर हम हर एक सिग्नल की यहाँ पर आईसीओ की डिटेलिंग की यहाँ पर बात करेंगे तो आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, ये हमारा जो डुप्लेक्सर है जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताया था ऑलरेडी, ठीक है। यहाँ पर ये जो मैंने आपको बताया था, आप नोटिस करो, ये हो गया आर एक्स, ये टी एक्स, ये एंटीना। ये एंटीना जो है देखो, अब यहाँ पे कॉइल है, मैंने आपको रजिस्टर बताया तो जरूरी नहीं है, कुछ भी हो सकता है। ये टू जी पी एफ ओ के साथ जुड़ेगा। ये जो टी एक्स है ये फोर जी आपके Four G P F O के साथ जुड़ेगा। और ये जो आर एक्स आउटपुट है ना, ये आपका इस आईसी के अंदर डब्ल्यू टी आर या आपकी S D R I C के अंदर जाएगा। अब देखो बेसिकली क्या हो रहा है, अगर मैं आपको यहाँ से दिखाऊं तो नोटिस करो, ये देखो ये जा रहा है W T R P R X B B for base band जिसको हम कह सकते हैं। ये देखो W T R P R X, P R X मतलब प्राइमरी रिसीविंग, ठीक है। और ये दो जो लाइन है ये आपकी आर एफ बी बी और ये जो है ये आप देखिए तो ये आपकी जाएगी, अगर हम इसकी बात करेंगे ये देखिए ये, ये आपकी सीधा जा रही है टू जी पी एफ ओ पर, ठीक है। ये टू जी पी एफ ओ है जिसमें आपको पता ही है कि बाईस नंबर की पिन हमेशा ऑलवेज एंटीना होती है, बट अभी कुछ पी एफ ओ के अंदर ये पिन बाईस तेईस कुछ भी हो सकती है, तो ये आपको खुद पता करना है एक बार डाटा शीट निकाल कर, ठीक है। और ये जितने भी ये जो टी आर एक्स है इसके, ये सारे बैंड है। और ये बैंड दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे ये बी थर्टी नाइन, अब इसी B thirty nine, B forty nine, अब देखो यहाँ तो दो एक साथ आ रहे हैं ना, हो सकता है ये डायरेक्ट ना आ रहा हो, ये कंबाइनर के थ्रू आ रहे हो, तो ये भी आपको समझना है। अब जैसे यहाँ पर ये आपको एक बी फाइव है, तो ये कहाँ जो सिंगल सिंगल बैंड आपको दिख रहा है ना, उसके लिए आपको बेसिकली ये लगे हैं डुप्लेक्सर। तो ये समझना ज़रूरी है क्योंकि ये है ना बहुत सरल है अगर मैं आपको बताऊं, बट अगर आप इसको अच्छे से समझ जाओगे तो ये आपके लिए बहुत आसान है और आप सेट को बहुत अच्छे से ईमानदारी से रिपेयर कर लोगे। और इसी के अंदर ये आपका डुप्लेक्सर हो गया, डुअल डुप्लेक्सर। ये देखो तो डुअल डुप्लेक्सर में जैसे कि दो एंटीना भी हो सकते हैं, सिंगल एंटीना भी हो सकता है, तो ज़रूरी नहीं है कि दो ही एंटीना हो। एक जैसे ये टू जी पी एफ ओ से आ रहा है, ठीक है, और टी एक्स आपको पता ही है ये फोर जी पी एफ ओ और ये आर एक्स, ये आपके डब्ल्यू टी आर या आपका एच डी आर, ठीक है। तो ये इस तरह से ये कनेक्ट होता है और इस तरह से ये स्विचिंग करता है। और ये जो मैंने आपको आईसी बताई थी, ये देखो ये होता है कंबाइनर, कंबाइनर आईसी। मैं आपको कंबाइनर की थोड़ी डिटेलिंग देना चाहता हूँ, ठीक है। ये देखिए ये मैंने आपको कंबाइनर आईसी बताई थी, नोटिस करो। तो कंबाइनर में बेसिकली क्या होता है, तो आप जैसे कि देख ही रहे हो, ये देखो दो अलग बैंड आ रहे हैं, इस पर थर्टी नाइन और इस पर थर्टी फोर, दो इनपुट के साथ से भी एक आउटपुट है और एक आउटपुट दोनों बैंडों के साथ है। तो इसी चीज़ को, इसी, इसी के लिए इसको कंबाइनर कहते हैं। तो दोस्तों अलग-अलग सर्किट हैं, अलग-अलग हर एक चीज़ को आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो सिंगल फिल्टर है, अगर हम सिंगल फिल्टर की बात करेंगे, ये देखो ये सिंगल फिल्टर है जिसके अंदर खाली दो पिन थे, याद है आपने, इसके अंदर दो पिन थे, इन आउट इन आउट, केवल सिंगल फिल्टर, ठीक है। और एक होता है आपका डीपीडीटी, जिसको हम double pole double throw circuit कहते हैं, या हमारे आरएफ स्विच की जैसे है, इसको ट्यूनर आईसी नहीं बोलते, ठीक है, क्योंकि ट्यूनर आईसी दोस्तों अलग होता है।
ये देखो ट्यूनर आईसी और डीपीडीटी में अंतर होता है। क्या अंतर होता है अगर मैं आपको बताऊं, जो ट्यूनर आईसी होता है उस आईसी के अंदर आपके R F F F E signal होते हैं। आर एफ एफ ए मतलब रेडियो फ्रीक्वेंसी एंड सो ये जो सिग्नल्स होते हैं ना, ये एच डी एस सी एल के, ये ट्यूनर आईसी के अंदर होते हैं, पर आर एफ स्विच में नहीं। ये आर एफ स्विच है, ये आपका double pole double throw circuit है, ठीक है। अभी कैसे काम करता है, इसकी क्या डिटेलिंग है और इसकी वजह से इस, इस केवल वीडीडी की वजह से क्या हमारे मोबाइल में फॉल्ट आ जाता है, ये सब कुछ जानना है तो क्यों नहीं रिपेयरिंग ज्वाइन करते हो AsiaTelecom और एक वर्ल्ड बेस्ट एक ऐसे इंस्टीट्यूट के साथ जो सिर्फ बोलते नहीं है, जो करते हैं और जिसको बिलीव प्रैक्टिकल में है। क्योंकि दोस्तों मेरा ये मानना ये है कि कम फीस में आप थ्योरी थ्योरी पढ़ के आ तो जाओगे, दिन भर आप आठ घंटा दस घंटा अपने टीचरों को देख कर आ जाओगे और हर चीज़ हर, हर दिन लिख रहे हो, सुबह से शाम तक सिर्फ क्या कर रहे हो, लिख रहे हो। पर प्रैक्टिकल के नाम पे जब आपको प्रैक्टिकल के नाम पे जब टीचर घर चले जाता है और आपके साथ में प्रैक्टिकल के टीचर होते हैं तो क्या करवाते हैं, खाली स्कीमेटिक आपके फ़ोन से या आपके डायग्राम से आपको छपवाते हैं। तो ये कोई रिपेयरिंग नहीं होती है। रिपेयरिंग होती है आप उसको ट्रेस करो। तो प्रैक्टिकली जब तक आप उसको एक ऑन फ़ोन में ट्रेस नहीं करोगे और अपने हैंड स्किल को इंप्रूव नहीं करोगे, आप CPU पे काम नहीं करोगे, एमएमसी पे काम नहीं करोगे और हर मॉडिफिकेशन को खुद से नहीं करोगे, क्योंकि टीचर मॉसफेट लगा रहे तो उससे भी कुछ नहीं होगा, आपको मॉसफेट लगाना पड़ेगा। आपको मॉसफेट, आपको देखना पड़ेगा कि मेरा मॉसफेट लगने पर क्या टेम्परेचर का एरर तो नहीं आ रहा, कहीं मेरा मॉसफेट लगने पर आज हो सकता है कल फ़ोन डेड तो नहीं होगा, मेरा एलडीओ बनना बंद तो नहीं होगा। तो ये सब कुछ आपको देखना पड़ेगा जो किसी भी और से भी एक AsiaTelecom में है। और आप सब सभी लोगों को इनवाइट करता हूँ, उन्नीस तारीख को लाइव वॉच करना है फेसबुक में AsiaTelecom और यूट्यूब में। मिस्टर समीर अंसारी और रामराज टूल दो जज आ रहे हैं हमारे, और ये CPU कंपटीशन हो रहा है हमारे टेन सुपर टेन टॉप टेन लड़कों में। टोटल हमने बीस बच्चों में से कंपटीशन किया और उसमें से दस निकाले, क्योंकि टोटल बीस बच्चों का कंपटीशन करने की जगह एक होटल में हमें मिल नहीं रही थी, तो हमने टॉप टेन निकाले, फिर भी हम टॉप फाइव भी निकाल सकते थे। अब ये टॉप टेन अपने CPU का जौहर दिखाएंगे और बेसिकली CPU स्किल का। ये वो टॉप टेन है दोस्तों जिसमें से आधे से ज़्यादा, कम से कम छः से ज़्यादा लड़-, लड़कों के पास माइक्रोस्कोप ही नहीं था, जिन्होंने कभी आईसी रिबोलिंग पे भी काम नहीं किया, और आप वो CPU कंपटीशन में बैठ रहे हैं, सोचो इतने से साथ। और मैं आपको बता दूं, जब ये मेरा कंपटीशन हुआ था तो सब बच्चों ने CPU लगाया, एक ने भी ऐसा नहीं है जो CPU नहीं लगाया, बट क्योंकि वो बिल्कुल फ्रेशर थे इसलिए उन्होंने टाइम अपना दिया, और क्योंकि उनको टाइम देना ही है, क्योंकि समय जितना दोगे उतना ही आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा और एक्सपीरियंस आपके दिए गए समय को कम करता है, ताकि अगले अगली बार उतना समय ना हो। तो बेसिकली मैं आपको बता दूं, पहला जो हमारा CPU लगा वो भी फ्रेशर बच्चे ने लगाया, और उसके बाद भी वो आप देखो तो बारह मिनट के अंदर पहला, या बारह या साढ़े बारह तेरह मिनट के अंदर पहला CPU लगा। बट हमारी वर्ल्ड फर्स्ट की जंग नहीं है, हम अपनी जंग चाइनीज़ों के साथ नहीं या पूरी दुनिया के साथ नहीं लड़ रहे, हम तो अपने मनोरंजन के लिए साथ खेलते हैं और स्टूडेंट के साथ, ताकि उनका मनोबल भरे और वो ये ना सोचे कि यार ये तो थ्योरी थ्योरी वाला इंस्टीट्यूट है, ऐसे सुबह से रात तक लिख रहे हैं और फिर पता चला जब फ़ोन हाथ में आया तो लिखा हुआ कुछ समझ में नहीं आ रहा है और फिर टीचर फ़ोन नहीं उठा रहे हैं, कह रहे हैं तीन महीने के बाद में आना, दस महीने के बाद आना, बारहवें महीने के बाद आना, अभी हम कुछ, अभी हमारा कोई भी बैकअप प्रोग्राम नहीं है। और व्हाट्सअप में बहुत, अब व्हाट्सअप में जाके जब व्हाट्सअप में जाते हैं और सवाल पूछते हैं तो पता चला मेन टीचर तो है ही नहीं, व्हाट्सअप में आपके टेक्नीशियन ही आपको जवाब दे रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, तो इसलिए आपका कम्युनिकेशन स्टेबल होना बहुत ज़रूरी है। और ये क्यों हो रहा है, वही सस्ती फीस, ये क्यों हो रहा है, सस्ते टीचर, ये क्यों हो रहा है, और बेसिकली जुगाड़ वाली चीज़ें सीखोगे तो जुगाड़ वाली नॉलेज मिलेगा। थैंक यू वेरी मच ये वीडियो देखने के लिए। उन्नीस तारीख को लाइव आइए और देखिए कौन विनर बनता है। हम विनर को दे रहे हैं एक माइक्रोस्कोप। हाँ बिल्कुल आप सही सुन रहे हो, एक माइक्रोस्कोप और ये विनर को मिलेगा। उसके अलावा दो बड़े इनाम मिलेंगे और ये जो हमारे कंपटीशन है आगे भी चलते रहेंगे। उसके साथ एक अगले दिन क्रिकेट मैच भी होगा फेयरवेल के साथ। सो जुड़िएगा AsiaTelecom वर्ल्ड की सबसे बेस्ट टीम के साथ। Thank you very much.
इनसे बात करना चाहूँगा।
सर मैं वेस्ट बंगाल से हूँ, मेरा नाम है बापन खांदेकर और मैं इधर अट्ठाईस जून के बैच को ज्वाइन किया था। आज तो आज मेरे को बहुत अच्छा गिफ्ट मिला है कि मैं इधर एंड्रॉइड का कोर्स करने आया था। मेरे को आईफोन का कोर्स भी AsiaTelecom की तरफ से गिफ्ट में मिला है। तो AsiaTelecom को मेरी तरफ से धन्यवाद और देव सर को भी मेरी तरफ से धन्यवाद। Thank you AsiaTelecom.
तो मैं चलो मैं एक चीज और
इंस्टीट्यूट की तरफ से, AsiaTelecom की तरफ से आईफोन मास्टर सर्किट, सर्किट कोर्स और फाइव जी अपग्रेड भी हमें गिफ्ट में दिया गया।
ये जो गिफ्ट मिला है हमें AsiaTelecom की तरफ से, एंड्रॉयड और आईफोन का जो लर्निंग ऐप है जो हमें आने वाले वक्त में इसके, इसके लिए सिखाएगा।
ओके। हाँ। सिखाएगा।
और ये मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ AsiaTelecom का और एमडी सर का और देव सर का।
चलिए ठीक है।
मेरा नाम सावन जावेद है, मैं छत्तीसगढ़ से हूँ।
ओके।
मेरे हाथ में जैसे आप देख रहे हो ये आईफोन का गिफ्ट है, जो आईफोन का कोर्स है गिफ्ट मिला मेरे को।
मैं करने एंड्रॉइड आया था।
एंड्रॉइड का आया था और मेरे को आईफोन का कोर्स गिफ्ट मिल गया और अभी साथ में फाइव जी सर्किट के साथ।
देख रहे हो कि इसमें आईफोन प्लस फाइव जी का कोर्स है, जो कि हम, हमने पहले दिन आया था तो एंड्रॉइड सीखने ही आए थे, लेकिन यहाँ में आईफोन का कोर्स है वो भी गिफ्ट है सर।
ओके।
तो मैं थैंक यू करना चाहता हूँ AsiaTelecom और थैंक यू करना चाहता हूँ देव सर।
महाराष्ट्र से हूँ।
ओके।
हम इधर एंड्रॉइड का सीखने आए थे सब मोबाइल रिपेयरिंग, और देव सर ने और AsiaTelecom ने हमें उसके साथ आईफोन का भी कोर्स गिफ्ट दिया है।
ओके। ओके।
वेस्ट बंगाल से हूँ सर। सर मैं यहाँ एंड्रॉइड का कोर्स सीखने आया, आया था।
ओके।
देव सर ने और AsiaTelecom ने इधर मुझे आईफोन फाइव जी का कोर्स गिफ्ट दिया है, इसलिए मैं AsiaTelecom और देव सर को धन्यवाद करना चाहता हूँ।
फ्री में गिफ्ट मिला है मुझे आईफोन का कोर्स मिलने के लिए और thank you sir, thank you AsiaTelecom, MD sir का बहुत बहुत बड़े धन्यवाद। एक क्लिपिंग हो जाए सर के लिए, बहुत शुक्रिया आपने।
टेलीकॉम मतलब AsiaTelecom मतलब
इंडिया का नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन है? और ये सिर्फ चिल्लाने वाली बात है क्या?
बाकी में है या नहीं है? कौन कौन आउटपुट लेके जा रहा है और कौन कौन काम करने वाला है?
दुकान का काम दूसरों को दे रहे हैं क्योंकि आपसे आईसी लेवल का काम नहीं आता और और आपने सस्ते में लोकल मोबाइल सेंटर में काम भी सीखने गए पर वह भी नहीं सीख पाए और ना ही यूट्यूब में सोल्यूशन देखने का फायदा मिल रहा है। तो आज ही ज्वाइन करो देश का सबसे बड़ा chip level mobile institute Asia Telecom, जो आपको देगा आपके काम की गारंटी। अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और आईसी चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप CPU ईएमएमसी पर काम करना चाहते हो तो आज ही कॉल करें एडमिशन के लिए। हम आपको देंगे गारंटी वर्क, तीन दिन में पावर आईसी और चौथे दिन में CPU करवा देंगे। हम देंगे आईसी पैड लाइन की जानकारी। यहाँ हॉस्टल में इसकी सुविधा फ्री है। हम बनाएंगे आपको तकनीशियन से टीचर, ये आपसे वादा है।
AsiaTelecom देश में Advance Mobile Training Institute में सबसे बेस्ट क्यों है? हमारे यहाँ स्टूडेंट को मिलते हैं 12 घंटे में 7 घंटे सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी Theory Class. यहाँ स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेयर करके सिर्फ दिखाया जाता है। यहाँ बेसिक से एडवांस सिखाया जाता है, जिसमें हार्डवेयर ईएमसी सॉफ्टवेयर हैं। AsiaTelecom देश में Advance Mobile Training Institute में सबसे बेस्ट क्यों है? हमारे यहाँ स्टूडेंट को मिलते हैं 12 घंटे में 7 घंटे सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी Theory Class. यहाँ स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेयर करके सिर्फ दिखाया जाता है। यहाँ बेसिक से।